हेलो फ्रेंड्स, आज से हम लोग क्लास 12 का बायोलॉजी का एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, chapter number 4 reproductive health. Reproductive health को ठीक से समझने के लिए चैप्टर नंबर 3 ह्यूमन रिप्रोडक्शन की जानकारी होना जरूरी है। जिसे ह्यूमन रिप्रोडक्शन की जानकारी नहीं है उसके लिए एक रिवीजन वीडियो बना हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप वहां से देख सकते हैं। वैसे अभी हम एक दो मिनट चर्चा करेंगे ह्यूमन रिप्रोडक्शन के बारे में, जो कि हम लोग पहले ऑफलाइन क्लास में पढ़ लिए थे, ऑनलाइन क्लास में तो नहीं हुआ था, लेकिन हम लोग कुछ दिन के बाद ऑनलाइन क्लास में भी ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर को पढ़ेंगे। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर 4 Reproductive Health. लेकिन एक शॉर्ट रिवीजन हम लोग कर लेते हैं चैप्टर नंबर 3 का, ह्यूमन रिप्रोडक्शन का। ह्यूमन रिप्रोडक्शन में हम लोग ऑफलाइन क्लास में पढ़ चुके हैं कि मनुष्य में एक है फादर और एक है मदर। फादर के शरीर में बनेगा स्पर्म और मदर के शरीर में बनेगा ओवम। स्पर्म ओवम एक दूसरे से जब फ्यूजन करता है तो बनता है जायगोट। इस प्रोसेस को हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। जायगोट में लगातार डिवीजन होगा तो बन जाएगा एम्ब्रायो, और एम्ब्रायो जब बेबी के रूप में जन्म लेगा तो हम उसको बोल देते हैं चाइल्ड या फिर ऑफस्प्रिंग बोलेंगे। यहाँ पर कुछ इमेज है, ऊपर का इमेज है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का और नीचे का इमेज है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। यहाँ पर हम लोग कुछ पार्ट्स को जरा सा देख लेते हैं, कौन कौन सा इसमें पार्ट्स है, थोड़ा सा समझ लेते हैं हम लोग, तो ध्यान से देखना है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो पीस टेस्टिस है। टेस्टिस में क्या होगा, स्पर्म बनेगा और वह स्पर्म धीरे धीरे आगे पास करेगा, टेस्टिस से बाहर निकलेगा। कहाँ जाएगा, तो टेस्टिस से बाहर एक नली निकला हुआ है जिसको हम कहते हैं वास डिफरेंस। वास डिफरेंस यहाँ पर नाम है, ये टेस्टिस है और टेस्टिस से बाहर एक नली इस तरह से निकला हुआ है जिसका नाम है वास डिफरेंस। तो टेस्टिस में बनने वाला स्पर्म धीरे धीरे कहाँ जाएगा, वास डिफरेंस में जाएगा। वास डिफरेंस से फिर आगे बढ़ेगा, आगे इजेक्यूलेटरी डक्ट है, कहाँ पर नाम लिखा हुआ है पता नहीं है कि नहीं, कोई बात नहीं। तो ये इजेक्यूलेटरी डक्ट है और यहाँ से आकर के इस यूरिथ्रा वाले रास्ते से होकर के यहाँ से सीमेन बाहर आएगा, इस रास्ते से सीमेन बाहर आता है। तो सीमेन में दो चीज है, क्या क्या, स्पर्म प्लस सेमाइनल प्लाज्मा। हम लोग पढ़ लिया है ना कि मेल में, मेल में एक मिनट, ठीक है, दिखाई पड़ रहा है ठीक से? हम्म। मेल के टेस्टिस में स्पर्म बनता है और स्पर्म टेस्टिस से निकल करके आएगा वास डिफरेंस में, पहले आएगा एपिडिडाइमिस में, कई रास्ता होता है, एपिडिडाइमिस में आएगा, एपिडिडाइमिस से फिर वास डिफरेंस में जाएगा, वास डिफरेंस से, अ, इजेकुलेटरी डक्ट में जाएगा, इजेकुलेटरी डक्ट से यूरिथ्रा में आएगा और यूरिथ्रा से होकर के यूरिथ्रल ऑरिफिस नाम का जो छेद होता है यहाँ से वह स्पर्म सीमेन के रूप में बाहर निकलता है और ये स्पर्म चला जाएगा कहाँ, फीमेल के वजीना में। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम यहाँ पर है। हम यहाँ पर देख रहे हैं ये दो पीस फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ओवरी है, ओवरी के पास से एक नली निकला हुआ है जिसको हम कहते हैं फैलोपियन ट्यूब। दोनों फैलोपियन ट्यूब एक स्ट्रक्चर से आकर के, एक थैली के समान स्ट्रक्चर से आकर के जुड़ गया है जिसको हम कहते हैं यूटरस। यूटरस का जो निचला पार्ट, जो पतला पार्ट होता है जिसको बोलते हैं सर्विक्स, और सर्विक्स के भी आगे होता है, सर्विक्स के भी आगे होता है वजीना, है ना, सर्विक्स के भी आगे है वजीना। क्या हो जाता है बार बार, सर्विक्स के भी आगे है वजीना, ठीक है। तो ये जो मेल में सीमेन बनता है ये सीमेन फीमेल के वजीना में पहुंचेगा, फीमेल के वजीना में पहुंचेगा और वजीना से धीरे-धीरे आगे बढ़ेगा। ओवरी में बनता है ओवम और ओवम बन करके निकल के आएगा कहाँ, फैलोपियन ट्यूब में। ये ओवम है, फैलोपियन ट्यूब में आया। यहाँ से स्पर्म आगे बढ़ेगा, स्पर्म धीरे-धीरे दोनों साइड के फैलोपियन ट्यूब में जाता है, स्पर्म धीरे-धीरे दोनों साइड के फैलोपियन ट्यूब में जाएगा और फैलोपियन ट्यूब ही वह जगह है जहाँ पर कि स्पर्म ओवम में जाकर के फ्यूज कर जाएगा। इस प्रोसेस को बोल दिए फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन कहाँ पर हुआ, फैलोपियन ट्यूब में हुआ। फैलोपियन ट्यूब के किस पार्ट में होता है, तो हम लोग पढ़े थे कि फैलोपियन ट्यूब में एक एम्पुला नाम का हिस्सा होता है, उस एम्पुला में ही फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस संपन्न होता है। तो यहाँ पर फर्टिलाइजेशन के बाद बन जाएगा जायगोट। जायगोट धीरे-धीरे खिसकने लगेगा यूट्रस की ओर और इस दौरान जायगोट में लगातार डिवीजन भी होते रहेगा। जायगोट एम्ब्रायो में कन्वर्ट होगा और वह एम्ब्रायो जो है धीरे-धीरे पहुंच जाएगा कहाँ, यूट्रस के यूटेरिन कैविटी में, और यहाँ पर फिर इंडोमेट्रियम से एम्ब्रायो चिपक जाएगा। इस प्रोसेस को हम कहते हैं इम्प्लांटेशन। ये सब हम लोग ह्यूमन रिप्रोडक्शन में पढ़ चुके हैं, अभी हम डिटेल्स में नहीं बता रहे हैं, बस शॉर्टकट में बोल करके हम निकल रहे हैं।
फिर नाइन मंथ का गेस्टेशन पीरियड होता है। नाइन मंथ तक बच्चा अपनी माँ के पेट में, यूट्रस में डेवलप होगा और फिर वजैनिक वजीना के रास्ते जो है बच्चे का जन्म हो जाता है और इस तरह से मनुष्य में बच्चे का जन्म होगा। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक सिंपल सा, एक छोटा सा रिवीजन कर दिए। और हमारा तो चैप्टर है Reproductive Health, तो Reproductive Health के बारे में हम लोग अब आगे पढ़ते हैं। लास्ट में, वीडियो के लास्ट में हम हर पेज का स्क्रीनशॉट क्लिक करवा देंगे। वैसे व्हाट्सएप पर नोट्स भी जाएगा और जो व्हाट्सएप से नहीं जुड़े हैं वो स्क्रीनशॉट लेकर के यहाँ से काम चला सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि चैप्टर नंबर फोर Reproductive Health का मेन मेन कौन कौन सा टॉपिक है। ये चैप्टर छोटा है, बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, छोटा चैप्टर है लेकिन बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से, ट्वेल्व बोर्ड एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से, नीट एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से, और हमारे जीवन में भी इस चैप्टर का बहुत ही महत्व है, क्योंकि हम सभी का जो जीवन होता है, सब हम सभी जन्म लेते हैं, धीरे-धीरे बड़े होते हैं, पढ़ते लिखते हैं, फिर जो है आ, कुछ पैसा कमाने का उपाय, कुछ काम धाम से जुड़ते हैं, फिर शादी होती है, फिर बच्चा होता है और फिर बच्चे का देखभाल करते हैं, है ना। तो जो बेबी होता है, जब बच्चे का जन्म होता है और रिप्रोडक्शन जब मनुष्य में होता है, तो उसके लिए इस चैप्टर का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। जिसे इस चैप्टर का नॉलेज ठीक से नहीं है उससे बहुत सारी गलतियां हो सकती है, लेकिन कि इस चैप्टर की अगर जानकारी है तो हम कई गलती करने से बच सकते हैं। तो ये चैप्टर बहुत इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से और हमारी जानकारी के दृष्टिकोण से, इसलिए मन लगा करके पढ़ना है, ध्यान से समझना बुझना है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे क्या-क्या, ठीक है। मेन मेन टॉपिक क्या है, हम लोग जानेंगे कि Reproductive Health क्या है, Reproductive Health का मीनिंग क्या होता है, हम लोग अभी तुरंत समझेंगे। इसके बाद हम लोग जानेंगे कि Family Planning क्या होता है, फिर जानेंगे पॉपुलेशन, आबादी के बारे में हम लोग समझेंगे। ये तीन टॉपिक हम लोग आज ही पढ़ेंगे, ये तीन टॉपिक हम लोग आज कंप्लीट कर लेंगे और फिर आने वाले वीडियो में ये सब आगे का जो टोटल दस टॉपिक है इस चैप्टर में, हम लोग बारी-बारी से सब कुछ पढ़ेंगे। देखते हैं आगे क्या है। फिर है Contraceptive methods. Contraceptive methods हम लोग अगले, अ, वीडियो में चर्चा करेंगे। वैसे थोड़ा सा बता देते हैं कि एक ऐसा विधि जिसका यूज करके जिसका यूज करके जैसे शादी होती है, शादी के बाद कॉपुलेशन होगा, सेक्सुअल एक्टिविटी संपन्न होगा और उस दौरान प्रेगनेंसी का चांस रहता है, बच्चे के जन्म लेने का चांस रहता है। लेकिन अगर किसी को बच्चा नहीं चाहिए, कुछ समय तक बच्चा नहीं चाहिए, जैसे शादी हुई, अब चाहता है वो कि शादी के दो साल बाद ही बच्चा हो या तीन साल, चार साल, पाँच साल के बाद ही बच्चा हो, तो कुछ ऐसा तकनीक का यूज़ किया जाता है जिसके द्वारा कि सेक्सुअल एक्टिविटी होने के बाद भी बच्चे का जन्म नहीं होता है। तो ऐसे टेक्निक को हम कह देते हैं क्या, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स। डिटेल्स में अगले अगले वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। फिर है एमटीपी, अबॉर्शन, यानी कि यदि न चाहते हुए भी प्रेगनेंसी रुक जाता है, उसको बच्चा नहीं चाहिए लेकिन कि कोई स्त्री प्रेग्नेंट हो चुकी है, तो जन्म से पहले ही माँ के यूट्रस में ही बच्चे को अगर नष्ट करवा दिया जाए तो इस मेथड को हम कहते हैं एमटीपी, यानी मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, या फिर इसी को बोलते हैं अबॉर्शन, हिंदी में कहते हैं गर्भपात। आने वाली वीडियो हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे। फिर है एमनियोसिंटेसिस। एमनियोसेंटेसिस एक ऐसा जांच है जिसके द्वारा जन्म से पहले ही बच्चे के लिंग का पता किया जा सकता है, उसमें होने वाले आनुवंशिक बीमारी के बारे में पता किया जा सकता है। यानी कि जन्म के पहले ही ये बात पता लगाया जा सकता है कि जन्म लेने वाला जो बच्चा है उसका लिंग क्या है, वो लड़का होगा या फिर लड़की होगी, क्या उसमें कोई आनुवंशिक बीमारी है या नहीं है, इसका पता लगाया जा सकता है। फिर है इनफर्टिलिटी। हम अपने समाज में देखते हैं कि कुछ लोग की शादी को 10 साल, 15 साल, 20 साल बीत जाता है, लेकिन उनके बच्चे नहीं होते हैं। वो बच्चा चाहता है लेकिन उसको संतान होता नहीं है। तो कुछ गड़बड़ी की वजह से शरीर में या तो फिर पुरुष में कुछ गड़बड़ी हो सकता है या फिर स्त्री में कुछ गड़बड़ी हो सकता है, और इस कारण से उसको संतान नहीं हो पाता है। तो जब कोई कपल, कोई दंपति चाहते हुए भी संतान उत्पन्न नहीं कर पाते हैं तो फिर हम ऐसी स्थिति को कह देते हैं इनफर्टिलिटी। हम लोग इनफर्टिलिटी के बारे में डिटेल्स में आगे पढ़ेंगे कि क्या-क्या रीजन रहता है और उसको कैसे ठीक भी किया जा सकता है। यानी कि जिसको संतान नहीं हो रहा है, इलाज के द्वारा उसको संतान हो सकता है। आगे है ART, assisted reproductive technology. Assisted reproductive technology ये वह तकनीक है जिसका यूज करके बंध्य दंपति को भी संतान की प्राप्ति हो सकती है। जिसे बच्चा नहीं हो रहा है वह डॉक्टर के पास जाएगा और इस टेक्निक का अगर यूज करे तो जिसको संतान नहीं हो रहा है उसको भी संतान हो जाता है। फिर है टेस्ट ट्यूब बेबी।
आर्ट टेक्निक के ही अंतर्गत एक मेथड आता है जिसको हम बोलते हैं टेस्ट ट्यूब बेबी। अब ये टेस्ट ट्यूब बेबी क्या होता है हम लोग आगे डिटेल्स में पढ़ेंगे, लेकिन बस थोड़ा सा जान लेना है कि जिसको संतान नहीं हो रहा है वह इस टेक्निक के माध्यम से, टेस्ट ट्यूब बेबी टेक्निक के माध्यम से अपने बच्चे को जन्म दे सकती है। ठीक है, और लास्ट में हमारा टॉपिक आ जाएगा S T D, sexually transmitted disease, या फिर इसी को कहते हैं S T I, sexually transmitted infection. जैसे एड्स बीमारी है, हर्पिस बीमारी है, वर्ट्स है, सिफिलिस है, गोनोरिया है, ये सब ऐसा बीमारी है जो कि सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान फैलता है। ऐसे डिजीज को हम कहते हैं एसटीडी या फिर एसटीआई। तो डिटेल्स में हम लोग आने वाली वीडियो में हर टॉपिक को डिटेल्स में पढ़ेंगे। आज जो है हम लोग टॉपिक नंबर वन, टू और थ्री यानी कि Reproductive Health के मीनिंग को समझेंगे, Family Planning को समझेंगे और Population Explosion यानी कि आबादी, जो मनुष्य का जनसंख्या जो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट टॉपिक है Reproductive Health, जनन स्वास्थ्य। Reproductive Health, जनन स्वास्थ्य का मीनिंग क्या है, हम यहाँ पर हिंदी में लिख करके रखे हुए हैं क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि आज का जो लेक्चर है इसमें कुछ ऐसा सा टॉपिक आया हुआ है जिसको हिंदी में, अ, पढ़ना ही ठीक रहेगा और इसलिए हम हिंदी में पहले से कुछ कुछ लिख करके रखे हुए हैं। तो ध्यान से समझ लेना हर बात को। Reproductive Health, जनन स्वास्थ्य का सिंपल सा मीनिंग क्या है, अगर हम सिंपल टाइप से बोले तो Reproductive Health का मीनिंग होता है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का स्वस्थ होना, यानी कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स यदि हमारा ठीक-ठाक तरीका से काम कर रहा है। मेल का मेन मेन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन क्या है, जैसे कि टेस्टिस होता है, एपिडिडाइमिस है, वास डिफरेंस है, यूरिथ-, यूरिथ्रा है, फिर पेनिस है, सेमिनल वेजाइकल है, प्रोस्टेट ग्लैंड है, कॉपर्स ग्लैंड है, ये सब है। फीमेल का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स कौन-कौन है, ओवरी होता है, फेलोपियन ट्यूब होता है, यूट्रस होता है, फिर, अ, सर्विक्स है, वजीना है, वल्वा है, ये सब तो है। तो Reproductive Health का मीनिंग है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का स्वस्थ होना, यानी कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का बढ़िया से काम कर पाना। लेकिन डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है? W H O, World Health Organization, World Health Organization, W H O कहता है कि यदि किसी व्यक्ति का केवल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन स्वस्थ है, रिप्रोडक्शन उसमें हो पा रहा है, तो हम उसके, उसका Reproductive Health को सही नहीं मान, मान सकते हैं। यानी कि केवल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के स्वस्थ होने से Reproductive Health अच्छा नहीं कहलाएगा। तो, तो फिर डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है? तो डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि Reproductive Health का मतलब है कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के साथ-साथ, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन तो स्वस्थ होना ही चाहिए, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के साथ-साथ एक कंप्लीट हेल्थ होना चाहिए। कंप्लीट हेल्थ यानी कि संपूर्ण स्वास्थ्य का क्या मीनिंग है? मतलब ये है कि फिजिकल हेल्थ, शारीरिक स्वास्थ्य, फिजिकल हेल्थ शारीरिक स्वास्थ्य का मतलब है शरीर में किसी प्रकार का कोई रोग बीमारी नहीं होना चाहिए, ब्लड प्रेशर नहीं होना चाहिए, डायबिटीज नहीं होना चाहिए, तो, अ, किडनी से रिलेटेड कोई डिजीज नहीं होना चाहिए, अ, सांस से रिलेटेड कोई बीमारी नहीं होना चाहिए, टाइफाइड नहीं होना चाहिए, मतलब किसी भी प्रकार का बॉडी में बीमारी नहीं होना चाहिए। इसके बाद मेंटल हेल्थ, मानसिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य ठीक होना चाहिए, दिमाग में किसी प्रकार का कोई टेंशन होना नहीं चाहिए। अगर दिमाग में किसी बात को लेकर के टेंशन है कि मेरा बिजनेस ठीक से नहीं चल रहा है, या गार्जियन हमको डांट दिए, टीचर हमको पीट दिए, तो दिमाग में किसी बात को लेकर के टेंशन चल रहा है, पड़ोसी वाले से झगड़ा हो रहा है, ठीक है, तो दिमाग में अगर किसी बात को लेकर के टेंशन चल रहा है तो उसके Reproductive Health को हम अच्छा नहीं कहेंगे। इसके बाद सोशल हेल्थ, सामाजिक स्वास्थ्य, यानी कि समाज के लोगों के साथ भी एक मेल मिलाप बना रहना चाहिए। हमारा सामाजिक स्वास्थ्य, सोशल हेल्थ अच्छा होना चाहिए। समाज के लोगों को जब ज़रूरत हो हेल्प करना चाहिए, और ऐसा नहीं कि सुबह सुबह सो करके जगे और समाज के लोगों से झगड़ा कर लिए। तो जब समाज के लोगों से झगड़ा करेंगे तो हमारा सामाजिक स्वास्थ्य खराब हो जाएगा, और अगर समा-, सामाजिक स्वास्थ्य खराब होता है तो इसका इफेक्ट Reproductive Health पर पड़ता है, रिप्रोडक्शन पर भी इसका असर होता है। इसलिए डब्ल्यू एच ओ कहता है कि Reproductive Health का मीनिंग है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का बढ़िया से काम करना, साथ ही साथ एक कंप्लीट हेल्थ होना। कंप्लीट हेल्थ का मतलब है कि फिजिकल हेल्थ, शारीरिक स्वास्थ्य, बॉडी में किसी प्रकार का रोग बीमारी नहीं होना चाहिए। मेंटल हेल्थ, मानसिक स्वास्थ्य, दिमाग में किसी प्रकार का कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। और सोशल हेल्थ यानी सामाजिक स्वास्थ्य, समाज के लोगों से मिलजुल करके रहना चाहिए। तो अगर ऐसा कंडीशन किसी व्यक्ति के साथ है तो हम उसके, अ, उस स्थिति को बोलेंगे कि Reproductive Health इसका सही है। एक बार जरा हम लाइन बाय लाइन पढ़ देते हैं। Reproductive Health, जनन स्वास्थ्य। Reproductive Health का अर्थ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का स्वस्थ होना अर्थात रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का सुचारू रूप से कार्य कर पाना है। W H O World Health Organization के अनुसार Reproductive Health रिप्रोडक्शन के सभी पहलुओं सहित एक कंप्लीट हेल्थ है, अर्थात फिजिकल हेल्थ शारीरिक स्वास्थ्य, मेंटल हेल्थ मानसिक स्वास्थ्य तथा सोशल हेल्थ सामाजिक स्वास्थ्य। क्या Reproductive Health का मीनिंग समझ में आया?
Reproductive health को हम अच्छा तभी कहेंगे जब रिप्रोडक्टिव ऑर्गन बढ़िया हो, स्वस्थ होना चाहिए, यानी कि रिप्रोडक्शन ठीक से हो पा रहा हो, संतान उत्पन्न हो रहा हो, ठीक है। साथ ही साथ उसका, उस व्यक्ति का फिजिकल हेल्थ ठीक हो, शारीरिक स्वास्थ्य ठीक हो, शरीर में किसी प्रकार का कोई भी रोग बीमारी नहीं होना चाहिए। इसके बाद मेंटल हेल्थ, मानसिक स्वास्थ्य ठीक हो, दिमाग में किसी प्रकार का कोई तनाव, कोई टेंशन, कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। इसके बाद उसका, उस व्यक्ति का सोशल हेल्थ, सामाजिक स्वास्थ्य भी ठीक होना चाहिए, यानी समाज के लोगों के साथ भी व्यक्ति को मिलजुल करके यदि वो रहता है तभी उस व्यक्ति का Reproductive Health ठीक कहलाएगा। यदि सब कुछ ठीक है लेकिन कि दिमाग में अगर मानसिक स्वास्थ्य ठीक नहीं है, अगर दिमाग में किसी बात को लेकर के टेंशन चल रहा है तो हम उस व्यक्ति के Reproductive Health को ठीक नहीं कहेंगे, हम कहेंगे इस व्यक्ति का Reproductive Health सही नहीं है। तो Reproductive Health सही कब कहलाएगा? जब रिप्रोडक्टिव ऑर्गन सही से काम करता हो, किसी व्यक्ति का शारीरिक स्वास्थ्य ठीक हो, मानसिक स्वास्थ्य ठीक हो और साथ ही साथ सामाजिक स्वास्थ्य भी ठीक हो, तब हम बोलेंगे कि Reproductive Health ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Family Planning, हिंदी में कहते हैं परिवार नियोजन। Family Planning, परिवार नियोजन। ये Family Planning है क्या, परिवार नियोजन है क्या, इसे हम लोग समझते हैं। कुछ इमेज यहाँ पर पहले देख लेते हैं, पहले इस इमेज को ध्यान से देखना है। क्या लिखा है, स्मॉल फैमिली हैप्पी फैमिली, यानी कि छोटा परिवार सुखी परिवार। अब यहाँ पर हम कुछ इमेज देख रहे हैं कि ये एक छोटा परिवार है जिसमें माता-पिता हैं और उनके दो बच्चे हैं। और यहाँ पर, यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि एक बड़ा परिवार है और माता-पिता हैं और उनके कितने बच्चे हैं, हम्म, चार पाँच छः, छः बच्चा, एक दो तीन चार पाँच, इस यहाँ पर एक बच्चा है, ठीक है, दिखाई पड़ रहा होगा शायद यहाँ छः बच्चा। तो यहाँ पर माता-पिता को दो संतान है, यहाँ पर माता-पिता को छः संतान। ये हो गया छोटा परिवार, ये हो गया बड़ा परिवार। अब बड़ा परिवार है तो हम देख पा रहे हैं एक सिंपल सा फैमिली है, कोई बहुत ज़्यादा रईस फैमिली तो नहीं है, किसान टाइप के लग रहे हैं देख करके। यहाँ पर देख रहे हैं कि बड़े परिवार में बच्चे के बदन पे कपड़ा नहीं है, बच्चे के शरीर पर सही से कपड़ा नहीं है, बच्चे के पैर में, अ, चप्पल तक नहीं है, पेरेंट के स-, पैर में भी चप्पल नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि ये छोटा परिवार है और दोनों बच्चा की बड़ी पर कपड़ा प्रॉपर है, अ, साथ ही साथ हम यहाँ देख रहे हैं कि पेरेंट को जूता भी है, है ना, और शायद ये बच्ची कुछ पढ़ रही है, ये बच्ची शायद कुछ पढ़ाई लिखाई का काम कर रही है, अपने पापा से ये कुछ पूछ रही है, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि यदि परिवार का आकार छोटा रहता है, माता-पिता को एक या दो ही बच्चे हों, तो माता-पिता जो भी कमाएंगे वो खर्च कितने बच्चे पर करेंगे? एक या दो बच्चे पर खर्च करेंगे। अब यदि यदि माता-पिता का जो इनकम है वो मान लिया जाए, मान लिया जाए आज के टाइम में मान लिया जाए कि माता-पिता का जो इनकम है वो है बीस हज़ार रुपया पर महीना, ठीक है, बीस हज़ार रुपया पर महीना का इनकम है और उनको दो संतान है, तो चार व्यक्ति यानी कि माता-पिता और दो संतान, चार व्यक्ति मिल करके बीस हज़ार रुपया महीना खर्च करेगा, यानी कि पर व्यक्ति पर कितना खर्च पड़ेगा? लगभग पाँच हज़ार रुपया महीना खर्च पड़ेगा। तो एक व्यक्ति पर पाँच हज़ार रुपया महीना का खर्च पड़ रहा है और इतना पैसा में व्यक्ति आराम से खा पी सकता है, बढ़िया से घर में रह सकता है, बच्चे का पढ़ाई लिखाई किया जा सकता है, सही से कपड़ा भी पहना जा सकता है, तबीयत खराब हो तो डॉक्टर से इलाज भी कराया जा सकता है। लेकिन अगर परिवार में यहाँ छः बच्चे बच्चा है, माता पिता लगा करके हो गया कितना, आठ हो गया। अब इस परिवार का भी वही यदि इनकम हो, यानी कि बीस हज़ार रुपया पर महीना का इनकम है, तो एक व्यक्ति पर कितना रुपया पड़ेगा पर महीना का? अगर आठ, आठ यहाँ सदस्य का संख्या है तो कितना पड़ेगा? यहाँ पर लगभग जो है ढाई हज़ार रुपया महीना पड़ रहा है, है कि नहीं? ढाई हज़ार रुपया महीना एक व्यक्ति पर पड़ रहा है। तो इस, इसको जो है इस परिवार के सभी सदस्य को सही से हो सकता है खाना पीना नहीं मिले। अब छः बच्चे को पढ़ने में कितना खर्च हो जाएगा, उतना तो परिवार का इनकम ही नहीं है। जब इनकम नहीं है तो बच्चा बढ़िया स्कूल में पढ़ नहीं सकता है, तो बढ़िया से बच्चे को शिक्षा नहीं मिलेगा, बच्चे को सही से कपड़ा नहीं मिलेगा, है ना। अगर किसी की तबीयत खराब हो गई तो डॉक्टर के पास इलाज कराने के लिए भी सही से पैसा नहीं मिलेगा। यानी कि अगर परिवार का सदस्य बड़ा रह, परिवार में सदस्य का संख्या ज़्यादा रहता और इनकम अगर कम हो, तो उस कंडीशन में बच्चे को, परिवार के सभी सदस्य को, माता-पिता को, सबको कई प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। लेकिन यदि परिवार का आकार अगर छोटा हो, माता-पिता उनका एक या दो ही बच्चा हो, तो वह अपने इनकम से अपने बच्चे को बढ़िया से पढ़ा लिखा सकता है, बढ़िया से कपड़ा पहना सकता है, बढ़िया से खाना खिला सकता है। तबीयत खराब हो जाए तो डॉक्टरी इलाज भी कराया जा सकता है और बच्चे को पढ़ा लिखा करके कुछ अच्छे पोस्ट पर कुछ नौकरी वगैरह सब दिलाया जा सकता है, फिर कुछ अच्छा बिजनेस भी चलवाया जा सकता है। इसलिए कहते हैं कि छोटा परिवार जो है वो सुखी परिवार है। पुराने ज़माने में लोग सोचते थे कि जितना अधिक से अधिक बच्चा रहेगा, बच्चा बड़ा होकर के उतना कमा करके हमको ला करके देगा, लेकिन ऐसा सोचना बिल्कुल ही गलत है। बच्चे को पढ़ना लिखना बहुत ज़रूरी है और पढ़ने लिखने में आज के समय में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है। इसलिए परिवार का सदस्य, परिवार का आकार छोटा हो, परिवार में सदस्य का संख्या कम हो, तो परिवार सुखी संपन्न रहेगा। इसलिए कहा गया स्मॉल फैमिली हैप्पी फैमिली।
अब यहाँ पर स्कूल की बच्चियों के द्वारा जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है कि छोटा परिवार सुखी परिवार, है ना, कि अगर परिवार का सदस्य, परिवार में सदस्य का संख्या कम है तो वो परिवार सुखी संपन्न रहेगा, और परिवार में अगर सदस्य का संख्या बहुत ज़्यादा है तो फिर कठिनाइयों का ही सामना करना पड़ेगा। अब देखते हैं यहाँ पर Family Planning, परिवार नियोजन के बारे में क्या लिखा गया है। यदि हम चाहते हैं कि परिवार के सभी सदस्य का सही तरीका से डेवलपमेंट हो, परिवार का सभी सदस्य बढ़िया से खाना पीना खाए, कपड़ा पहने, एजुकेशन प्राप्त करे, इलाज करवाए, तो फिर परिवार के आकार को छोटा रखना ही पड़ेगा। और परिवार के आकार को छोटा रखने का प्लानिंग करना ही कहलाता है Family Planning. अगर हम चाहते हैं कि परिवार का आकार छोटा हो, परिवार में सदस्य का संख्या कम हो, बच्चा कम जन्म ले, माता-पिता को या तो एक ही बच्चा हो या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो बच्चा हो, तो इसका अगर हम कोई योजना बनाते हैं, कोई प्लानिंग करते हैं कि हमको परिवार के आकार को छोटा रखना है, तो यही प्लानिंग, यही योजना कहलाता है Family Planning, परिवार नियोजन। देखते हैं कि क्या लिखा है। परिवार के सभी सदस्यों के संपोषित विकास के लिए परिवार के आकार को छोटा बनाने की योजना Family Planning कहलाता है। और क्या लिखा है कि वर्तमान समय में इसे R C H reproductive and child health care programme कहते हैं, यानी कि जिसको हम पहले Family Planning परिवार नियोजन कहते थे, अब उसी को कहा जाता है आर सी एच। ये नाम याद कर लेना है, आर सी एच का पूरा नाम है reproductive and child health care programme, reproductive and and child health care programme. तो इस Family Planning का नाम हो गया R C H, reproductive, reproductive and child health care programme. और भारत में सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यावन में Family Planning कार्यक्रमों की शुरुआत ही हुई थी। अपना देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में, और आज़ादी के टाइम में इस ओर ध्यान नहीं दिया जाता था कि परिवार के आकार को छोटा बनाना है, लेकिन फिर भी अपने देश में बहुत पहले उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, यानी आज़ादी के चार साल के बाद, सरकार ने लोगों को जागरूक करने का प्रयास किया कि परिवार के आकार को छोटा बनाना है, परिवार में सदस्य का संख्या बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, परिवार में सदस्य का संख्या बढ़ेगा तो बहुत सारी परेशानियां उत्पन्न होगी, खास करके आर्थिक परेशानी होगी, यानी पैसे की का दिक्कत हो जाएगा और बच्चे का ठीक से पढ़ाई लिखाई फिर नहीं हो सकेगा, इसलिए परिवार के आकार को छोटा बनाने के लिए जागरूकता अभियान सब वगैरह सब चलाया गया था। तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भारत में फैमिली प्लानिंग कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी। और एक बहुत अच्छी बात यह है कि अपने देश में काफ़ी पहले फैमिली प्लानिंग को लागू किया गया था और बाकी सब देशों में अपने देश में लागू होने के बाद बाकी सारे देशों ने भी इस कार्यक्रम को लागू किया था। कुछ हम लोग और भी इमेज देख लेते हैं। परिवार नियोजन फैमिली प्लानिंग के अंतर्गत जो लोगों के बीच में सरकार की तरफ से जागरूकता अभियान चलाया जा रहा था, ये बहुत पहले की बात कर रहे हैं, ये उन्नीस सौ इक्यावन और उसके बाद की बात कर रहे हैं। तो ज़रा सा इमेज को आप देखिए ठीक से। यहाँ पर ये दोनों डाक टिकट है, ये दोनों डाक टिकट है। डाक टिकट पर लिखवा दिया जाता था छोटा परिवार सुखी परिवार, a small family is a happy family. यहाँ पर लिखा हुआ है परिवार नियोजन कीजिए, परिवार नियोजन कीजिए। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पंद्रह पैसा का ये डाक टिकट है, बहुत पहले का ये, मतलब जब कोई आ, डाक के माध्यम से कोई चिट्ठी वगैरह सबको कहीं भेजा जाता था तो उसके ऊपर एक टिकट चिपकाना पड़ता था और वो टिकट के ऊपर ही सरकार के तरफ से लिखवा दिया जाता था छोटा परिवार सुखी परिवार या फिर परिवार नियोजन कीजिए, ठीक है, परिवार नियोजन कीजिए, परिवार में सदस्यों की संख्या को बहुत ज़्यादा बढ़ने नहीं दीजिए क्योंकि सदस्य का संख्या बढ़ेगा तो उससे कई प्रकार का परेशानी होगा। स्कूल वगैरह सब में भी बच्चा बच्चा वगैरह सबको ट्रेनिंग दे करके नाटक का प्रोग्राम करवाया जाता था कि अगर परिवार में ज़्यादा सदस्य का संख्या होगा तो फिर किस तरह से पैसे का दिक्कत हो सकता है गार्जियन को, और अगर परिवार में सदस्य का संख्या कम है तो फिर पैसे का बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा और बच्चे को आराम से पढ़ाया लिखाया जा सकता है। कई जगह में दीवार पर भी लिखा हुआ मिलता था कि नसबंदी कराइए और एक रेडियो लेके जाइए, मतलब नसबंदी कराइए और रेडियो फ्री में लेकर के जाइए। हमको याद है बचपन में आ, हम कहीं पर देखे लिखा हुआ कि नसबंदी कराइए और एक फिलिप्स का रेडियो लेकर के जाइए फ्री में। अब हमको क्या पता कि नसबंदी क्या होता है, तो हम घर में आकर के मम्मी को बोले, मम्मी रेडियो फ्री में मिल रहा है। मम्मी बोलती है फ्री में मिलता है रेडियो, कहाँ पर मिलता है फ्री में? हम बोले हम देखें वहाँ लिखा हुआ है नसबंदी कराइए और रेडियो फ्री में ले जाइए। हम बोले मम्मी मेरा नसबंदी करा दो और रेडियो ला लेंगे, और घर में सबका नसबंदी करा दो, ढेर सारा रेडियो मिल जाएगा।
हर कमरा में रेडियो रहेगा। मम्मी बोलती है यह सब चीज़ तुम देखते हो, उस टाइम में नहीं समझते थे। तो अब जानते हैं कि नसबंदी क्या होता है। नसबंदी एक बर्थ कंट्रोल का परमानेंट मेथड होता है, हम लोग आगे के वीडियो में जानेंगे। तो सरकार का ये पॉलिसी रहा शुरू से ही कि बहुत ज़्यादा संख्या बढ़ना नहीं चाहिए मनुष्य का। जनसंख्या बढ़ने से कई तरह की परेशानियों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। फिर यहाँ पर छोटे बच्चियों के द्वारा जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है कि छोटा परिवार सुखी परिवार। इसके बाद यहाँ पर कुछ पढ़ते हैं। यहाँ लिखा हुआ है, जन जन में फैलाएं एक विचार, छोटा परिवार सुखी परिवार। फिर हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, छोटे परिवार में सबकी भलाई। बच्चों को ईश्वर का उपहार न बताओ, अंध अंधविश्वास से आबादी मत बढ़ाओ। कुछ लोगों का ऐसा मानना भी रहता है कि बच्चे भगवान या खुदा के देन होते हैं और इसलिए बच्चा अधिक से अधिक होना चाहिए, लेकिन इन अंधविश्वास में लोगों को नहीं आना चाहिए। बच्चा एक या दो ही अच्छा है ना, बच्चे एक या दो ही अच्छे, उससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है, यहाँ पर लिखा हुआ है जनन स्वास्थ्य कार्यक्रमों के उद्देश्य, aims of reproductive health programme. सरकार ने जनन स्वास्थ्य कार्यक्रम के अंतर्गत, Family Planning के अंतर्गत देश में जागरूकता अभियान चलाया और लोगों को जागरूक बनाने का प्रयास किया कि परिवार के आकार को छोटा रखने से क्या-क्या बेनिफिट होता है, परिवार में सदस्य का संख्या बढ़ने से क्या-क्या नुकसान होता है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की बार, के बारे में जानकारी देने का प्रयास किया गया, फीमेल्स में होने वाले मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में जानकारी देने का प्रयास किया गया, कम एज के लड़के लड़कियों को रिप्रोडक्टिव ऑर्गन या रिप्रोडक्शन पॉपुलेशन से संबंधित जानकारी देने का प्रयास किया गया। ये ऐसा टॉपिक हो जाता है, ये जो Reproductive Health है, यहाँ कुछ ऐसा सा टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे जो कि खुलेआम किसी से अगर बोल दें तो वह लोग बोलेगा, कुछ लोग बोलेगा कि कैसा है, शर्म भी नहीं आता बोलने में। ये सब ऐसा टॉपिक है जिसे अपने देश में गुप्त रूप से बोला जाता है, ओपनली कोई बोलना नहीं चाहता है। और जब लड़का लड़की प्यूबर्टी स्टेज में आता है तो उसके शरीर में बहुत सारा चेंजिंग होने लगता है। लड़कियों में मेंस्ट्रुअल साइकिल संपन्न होने लगेगा, लड़कों में आवाज़ भारी होने लगेगा, सीमेंट बनना शुरू हो जाएगा। और इस एज में, यानी कि लगभग 12-15 वर्ष के एज में, लड़के लड़कियों को उसके शरीर में क्या-क्या बदलाव हो रहा है वो समझ में नहीं आता है। वो पूछे तो किससे पूछे, पेरेंट्स से नहीं पूछ सकता है, हालांकि लड़कियां धीरे-धीरे अपनी मम्मी से बातचीत करने लगती है, लेकिन लड़का ना मम्मी से बात, बात करेगा, ना अपने पिताजी से बात करेगा। स्कूल में भी कई टीचर इस टॉपिक को पढ़ाते नहीं हैं, रिप्रोडक्शन या फिर Reproductive Health टॉपिक को स्कूल में भी टीचर पढ़ाने से बचते हैं, नहीं बताना चाहते हैं, बोल देते हैं कि सिंपल सब टॉपिक है, तुम लोग खुद से पढ़ लेना। तो फिर बच्चा अपने शरीर में होने वाले परिवर्तन के बारे में सही से जानेगा किससे? अपने दोस्तों से पूछता है। दोस्त कौन बुद्धिमान है, दोस्त को खुद नहीं आता है, वो तो उल्टा पुल्टा जानकारी दे देगा, है ना। लेकिन अभी के समय में देखते हैं कि कई टीचर इस चैप्टर को बेहतर तरीके से पढ़ाते हैं और बिल्कुल भी इस चैप्टर में, अ, शर्म नहीं करना चाहिए। बच्चे को जो भी पूछना हो ज़रूर पूछना चाहिए टीचर से, और टीचर को भी चाहिए कि हम उस टॉपिक को ठीक से बच्चे को बता पाएँ, क्योंकि टीचर नहीं बताएंगे तो फिर कौन बताएगा। माता-पिता बताते नहीं हैं, दोस्त को सही जानकारी नहीं है, डॉक्टर के पास बच्चा जल्दी जाएगा नहीं, कभी जाएगा भी तो भी डॉक्टर को, को भी चूँकि नया नया डॉक्टर के पास जाएगा, कुछ प्रॉब्लम हो गया, नया नया डॉक्टर के पास जाएगा तो सही से बात नहीं कर पाएगा। तो हम जैसे टीचर को ही आगे आना पड़ेगा और छोटे बच्चे को सही से जानकारी देना पड़ेगा, क्योंकि जानकारी के अभाव में बच्चे काफ़ी ज़्यादा गलती कर बैठते हैं। और इस चैप्टर का जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ एग्ज़ाम के लिए नहीं, अपने जीवन में भी कई प्रकार के गलतियों से बचने के लिए या फिर कई प्रकार के रोग बीमारी से बचने के लिए भी इस चैप्टर का नॉलेज होना ज़रूरी है। तो सरकार ने व्यक्तियों को जागरूक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रयास किया। अब क्या-क्या प्रयास किया, हम लोग एक तरफ से हम पढ़ते हैं और हर पॉइंट को थोड़ा-थोड़ा बोल देते हैं और जल्दी से फिर आगे बढ़ते हैं। जनन स्वास्थ्य कार्यक्रम के उद्देश्य, पहला है जनता के बीच जनन संबंधी सभी पहलुओं के प्रति जागरूकता उत्पन्न करना, यानी जनन से संबंधित हर बातों को जनता के बीच बताना, जागरूकता उत्पन्न करना, ये सरकार का एक प्रयास रहा। इसके लिए चाहे रेडियो के माध्यम से छोटा-छोटा प्रचार टाइप से, अ, अ, जनन से संबंधित जानकारी देने का प्रयास किया गया, पेपर में, न्यूज़पेपर में भी बहुत सारे बातों को लिख कर के जानकारी देने का प्रयास किया गया, स्कूल में थोड़ा-थोड़ा जानकारी दिलवाने का प्रयास किया गया, या फिर कुछ दीवार में भी लिख लिख करके जो है कि नसबंदी कर, जो है कराइए, छोटा परिवार सुखी परिवार, इस तरह का जो है बात दीवारों पर भी लिख लिख करके लोगों के बीच जागरूकता फैलाने का प्रयास किया गया। इसके बाद है स्कूल तथा कॉलेज में यौन शिक्षा, सेक्स एजुकेशन पर ज़्यादा ध्यान देना।
यानी कि यौन शिक्षा के बारे में स्कूल कॉलेज में ज़्यादा जानकारी देने का प्रयास सरकार के तरफ से तो किया गया था, लेकिन कि अभी भी स्कूल कॉलेज में बहुत ज़्यादा डिटेल्स में इस टॉपिक को पढ़ाया नहीं जाता है। फिर है लोगों को एसटीडी यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज के विषय में जानकारी देना। जैसे सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान कई प्रकार का रोग बीमारी होने का चांस रहता है, तो जो बीमारी सेक्सुअल एक्टिविटी से फैलता है उसको बोलते हैं एसटीडी, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। जैसे कि एड्स है, हर्पिस है, वर्ट्स है, गोनोरिया है, सिफिलिस है, ये सभी बीमारी, तो इसके बारे में एसटीडी के बारे में लोगों को जानकारी देने का प्रयास किया गया। फिर है किशोर आयु वर्ग के लोगों को यौन संबंध में शिक्षित करना, यानी कि कम आयु वर्ग का जो व्यक्ति होता है, जो बच्चा होता है, उसको भी यौन शिक्षा देने का प्रयास किया गया। फिर है यौन संबंधी अपराधों के बारे में शिक्षा देना। यौन संबंधी अपराध जैसे कि रेप केस का मामला होता है तो वो बहुत बड़ा अपराध होता है, किसी के साथ जोर ज़बरदस्ती करना, रेप कर लेना, तो इसके बारे में कि ये कितना गलत है, यौन संबंधी अपराध के बारे में लोगों को जानकारी देने का प्रयास किया गया। फिर एक गर्भवती माताओं की देखभाल तथा स्तनपान के महत्व के संबंध में जानकारी देना, यानी कि गर्भवती जो माँ है उसका देखभाल किस तरह से होना चाहिए और स्तनपान कराने से यानी कि बच्चे को अपना दूध पिलाने से क्या-क्या बेनिफिट होता है उसकी भी जानकारी देने का प्रयास किया गया। हमारे गांव में समाज में आशा होती है ना, आशा वह घर घर जाती है और हर घर में पता करती है कि जो है कहाँ पर कोई गर्भवती माँ है, उसका बच्चा है, कैसा है, किस कंडीशन में है, डिलीवरी होने वाला है या नहीं होने वाला है। तो वो जो आशा होती है वह वह हमारे घर की माँ बहनों को ये बहुत सारा जानकारी देती है कि गर्भवती माँ को किस तरह से रहना चाहिए, किस तरह से भोजन खाना पीना चाहिए, उसका दिनचर्या कैसा होना चाहिए और बच्चे के जन्म के बाद बच्चे को किस तरह से अपना दूध पिलाना चाहिए, कितना बार पिलाना चाहिए, ठीक है। तो ये सब जानकारी आशा के द्वारा दिया जाता है। इसके बाद है विवाह की उम्र को बढ़ाना। पुराने ज़माने में हर व्यक्ति की शादी कम उम्र में 10-12 साल में ही शादी हो जाती थी। पुराने समय में, यानी कि आज से यदि बैक चले जाएं, मान लिया कि 100 साल पीछे चले जाएं या फिर 50, 60, 70 साल पीछे चले जाएं, तो 10-12 साल के एज में ही लोगों की शादी हो जाती थी। बाल विवाह, तो बाल विवाह को ख़त्म करने का प्रयास किया गया और शादी की उम्र को बढ़ाने का प्रयास किया गया। तो अभी के टाइम में लड़का के लिए शादी का जो उम्र है, निम्नतम उम्र है वो है 21 साल और लड़की के लिए शादी का जो निम्नतम उम्र है 18 साल तय किया गया है सरकार के द्वारा, ठीक है। एक मिनट, हम्म, तो लड़का के लिए शादी का निम्नतम उम्र कितना है? 21 साल, लड़की के लिए 18 साल। तो विवाह की उम्र को बढ़ाने का प्रयास किया गया। इसके बाद मादा भ्रूण हत्या पर रोक लगाना, एक जांच होता है, एक जांच होता है जिसको हम कहते हैं एमनियोसेंटेसिस। एमनियोसेंटेसिस जांच के द्वारा ये पता चल जाता है कि जन्म लेने वाला बच्चा लड़का होगा या फिर लड़की होगी, या फिर अल्ट्रासाउंड करके भी पता लगाया जा सकता है यदि बच्चा तीन महीना तक का हो चुका है, माँ के पेट में एम्ब्रायो तीन महीना तक का हो गया है, तो फिर अल्ट्रासाउंड के द्वारा भी पता लगाया जा सकता है कि जन्म लेने वाला बच्चा लड़का है होगा या फिर लड़की होगी। तो कई लोगों को बेटी नहीं चाहिए, ठीक है, बेटा चाहिए, और बेटी है, होने वाला जन्म, जन्म लेने वाला है बेटी और उसको चाहिए बेटा, तो फिर उस बेटी को वो जन्म के पहले ही नष्ट करवा दिया देता है। तो मादा भ्रूण हत्या पर रोक लगाने का प्रयास किया गया। इसके बाद लोगों को जनन संबंधी समस्याओं, रिप्रोडक्शन से रिलेटेड कई प्रकार का परेशानी लोगों में होते रहता है, जैसे कि प्रेगनेंसी को लेकर के बहुत तरह का परेशानी हो सकता है, पार्चुरेशन यानी चाइल्ड बर्थ डिलीवरी को लेकर के कई तरह का परेशानी हो सकता है, एसटीडी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ को लेकर के परेशानी हो सकता है, कॉन्ट्रासेप्टिव्स हम लोग पढ़ेंगे आगे, कॉन्ट्रासेप्टिव्स मेथड के दौरान भी बहुत तरह का परेशानी हो सकता है, अबॉर्शन को लेकर के परेशानी हो सकता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल को लेकर के परेशानी हो सकता है। इन सब के बारे में चिकित्सीय सहायता एवं देखभाल उपलब्ध कराने का प्रयास सरकार के द्वारा किया गया। और लास्ट में है लोगों को इनफर्टिलिटी यानी बंध्यता के बारे में चिकित्सीय सहायता उपलब्ध कराना, यानी कि जिसको संतान नहीं हो पा रहा है, अगर किसी माता-पिता को संतान मतलब कपल्स को संतान नहीं हो पा रहा है, चाहते हुए भी बच्चा नहीं हो पा रहा है, तो वो कंडीशन कहलाता है इनफर्टिलिटी। तो उसको अगर सही से इलाज कराया जाए तो वो ठीक हो सकता है, तो उसके बारे में चिकित्सीय सहायता प्रदान करने का प्रयास किया गया। आगे बढ़ते हैं और अगला टॉपिक हमारा है जनसंख्या विस्फोट, Population Explosion। जनसंख्या विस्फोट है क्या? क्या लिखा है? आधुनिक समय में मनुष्य की जनसंख्या में होने वाले काफ़ी तेज गति से वृद्धि को जनसंख्या विस्फोट कहते हैं। मौजूदा समय में मनुष्य की जनसंख्या काफ़ी तेज गति से बढ़ रही है और इसी को हम कहते हैं जनसंख्या विस्फोट। तो हम कुछ इमेज देख रहे हैं कि यहाँ पर रेलवे स्टेशन पर ट्रेन पर बैठने के लिए यात्रियों का कितना सारा भीड़ लगा हुआ है। मार्केट में भी अभी के समय में बहुत ज़्यादा भीड़ लगा रहता है। अभी चाहे हम बैंक जाते हैं तो वहाँ बहुत सारा भीड़ लगा रहता है, चाहे मॉल हो बहुत सारा भीड़ लगा रहता है, कोई दुकान है बहुत सारा भीड़ लगा रहता है, चाहे हम बाज़ार जाते हैं तो भी बहुत सारा भीड़ लगा रहता है। कोई अगर वैकेंसी निकलता है, बच्चे अगर स्टूडेंट सबका कोई एग्ज़ाम होता है तो उस इलाके में जहाँ पर सेंटर रहता है वहाँ पर स्टूडेंट का बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाता है। एक वैकेंसी अगर निकला, लाखों की संख्या में स्टूडेंट एग्ज़ाम देने के लिए जाता है। तो अभी के समय में मनुष्य का जनसंख्या काफ़ी तेज़ गति से बढ़ते जा रहा है, काफ़ी ज़्यादा जनसंख्या तो बढ़ चुका है और उतना ही जितना बढ़ बढ़ गया है उतना तेज़ गति से और बढ़ते जा रहा है। तो इस कंडीशन को हम कहते हैं जनसंख्या विस्फोट। यानी आधुनिक समय में मनुष्य की जनसंख्या में होने वाले काफ़ी तेज़ गति से वृद्धि को क्या बोलेंगे? जनसंख्या विस्फोट कहेंगे। देख सकते हैं कितना भीड़ है यहाँ, जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। कुछ आंकड़ा, हम लोग कुछ आंकड़ा देखते हैं। जनसंख्या विस्फोट, जनसंख्या जो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है, तो कुछ पुराना आंकड़ा देखते हैं, कुछ पहले का आंकड़ा देखते हैं, अभी का आंकड़ा कुछ हम लोग देखते हैं कि पहले क्या जनसंख्या था विश्व का, भारत का, अभी क्या है। तो पहले पूरे वर्ल्ड की जनसंख्या के बारे में देखते हैं। 1900 ईस्वी में पृथ्वी पर मनुष्य की जनसंख्या, ध्यान से समझना, इस आंकड़े को ध्यान से देखना है। 1900 ईस्वी में, यानी कि आज से 120 या 121 साल पहले की बात है। 1900 ईस्वी में पृथ्वी पर मनुष्य की जनसंख्या 2 अरब 2 बिलियन या फिर 2000 मिलियन, यानी कि 2 अरब थी। 1900 ईस्वी में पृथ्वी पर मनुष्य की कुल जनसंख्या, पूरे पृथ्वी पर मनुष्य की जो कुल जनसंख्या थी वो थी 2 अरब। पूरे पृथ्वी पर मनुष्य कितना था? 2 अरब था। कब? 1900 ईस्वी में। 100 साल बीत गया, 2000 ईस्वी आया, तो 2000 ईस्वी में पृथ्वी पर मनुष्य की जनसंख्या हो गया 6 अरब। 6 अरब हो गया, यानी कि 3 गुना ज़्यादा बढ़ गया, 3 गुना ज़्यादा बढ़ गया। थोड़ा सा समझने का कोशिश करना है कि पृथ्वी 1900 ईस्वी से ही तो नहीं है, पृथ्वी तो लाखों करोड़ों वर्ष पहले से है, पृथ्वी करोड़ों वर्ष पहले से है, है ना। तो पिछले कई लाख साल, पिछले कई लाख साल में, पिछले कई लाख साल में 1900 ईस्वी तक आते आते, पिछले कई लाख साल से 1900 ईस्वी तक आते आते पृथ्वी पर मनुष्य का जो कुल जनसंख्या हुआ था वो था 2 अरब। कई साल बीत चुका, कई लाख साल गुजर गया था, तब जाकर के 1900 ईस्वी तक में 2 अरब मनुष्य का जनसंख्या हुआ था।
और अगले मात्र 100 साल में, अगले मात्र 100 साल में मनुष्य का जनसंख्या उस 2 अरब से 3 गुना ज़्यादा बढ़ गया, 6 अरब हो गया। यानी कि 1900 ईस्वी के पहले कई लाख साल में बढ़ करके मनुष्य का जनसंख्या हुआ था 2 अरब, और 1900 ईस्वी के बाद मात्र 100 साल में, 100 साल में जनसंख्या 3 गुना ज़्यादा बढ़ गया, 2 अरब से सीधे 6 अरब हो गया। ठीक है, यानी कि जनसंख्या काफ़ी तेज गति से बढ़ा है। इसके बाद 2011 ईस्वी में पृथ्वी पर मनुष्य की जनसंख्या हो गई 7.2 अरब, 7.2 अरब, फिर बढ़ गया, अभी और ज़्यादा होगा। इसके बाद जरा सा भारत का जनसंख्या हम लोग देखते हैं और भारत के जनसंख्या को स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हम लोग देखते हैं। ठीक है, इसी तरह से पढ़ने के लिए दिया गया है। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय यानी 1947 ईस्वी में, इस आंकड़े को भी गौर से देखना है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय 1947 ईस्वी में भारत की जनसंख्या कितनी थी? 35 करोड़। ठीक है, यानी कि 350 मिलियन, 35 करोड़, मात्र 35 मिलियन, 35 करोड़ था। ठीक है, और 2000 ईस्वी में भारत की जनसंख्या हो गई 1 अरब, यानी कि 1947 ईस्वी में था 35 करोड़ और 2000 ईस्वी में यानी कि कितना साल बीत गया, लगभग तिरपन साल बीता। तो तिरपन साल में 35 करोड़ से बढ़ करके हो गया 1 अरब जनसंख्या। ठीक है, इसके बाद 2011 ईस्वी में भारत की जनसंख्या हो गई 1.2 अरब, यानी कि 120 करोड़, 120 करोड़। ठीक है, और 2021 ईस्वी में जब हम अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, आज डेट है 14 अप्रैल 2021, तो वीडियो रिकॉर्ड करने से कुछ समय पहले तक हम चेक किए गूगल पर, जो हमको आंकड़ा मिला, तो अभी प्रेजेंट टाइम में अपने देश में जो मनुष्य का जनसंख्या है वह है 1.39 अरब, यानी कि एक सौ उनचालीस करोड़ हो चुका है, एक सौ उनचालीस करोड़ हो चुका है। अब सोचना है कि आज़ादी के टाइम में मनुष्य की जनसंख्या अपने देश में थी 35 करोड़, और आज़ादी को अभी कितना साल बीता और बढ़ करके जनसंख्या एक सौ उनचालीस करोड़ हो चुका है, यानी कि सीधे सीधे लगभग जो है 4 गुना ज़्यादा जनसंख्या भारत में बढ़ चुका है। आज़ादी के टाइम से आज तक में मनु-, मनुष्य का, अ, भारत में जनसंख्या 4 गुना ज़्यादा बढ़ गया, 35 करोड़ से सीधे बढ़ करके हो गया एक सौ 39 करोड़, है ना। तो मनुष्य का जनसंख्या अपने देश में काफ़ी तेज गति से बढ़ रहा है और इसी को हम कहते हैं जनसंख्या विस्फोट। ठीक है, आगे देखते हैं क्या कारण रहा जनसंख्या विस्फोट का, क्या कारण रहा, आखिर इतना तेजी से अभी जनसंख्या क्यों बढ़ रहा है, जबकि सरकार ने काफ़ी ज़्यादा प्रयास भी किया कि जनसंख्या को कंट्रोल किया जाए, परिवार नियोजन कार्यक्रम को लागू किया गया कि परिवार के आकार को बहुत ज़्यादा बढ़ने नहीं दिया जाए। तमाम प्रयास के बाद भी मनुष्य का जनसंख्या इतना काफ़ी ज़्यादा क्यों बढ़ गया? तो कुछ रीज़न देखते हैं जनसंख्या विस्फोट के कारण, किन कारणों से जनसंख्या काफ़ी तेज़ गति से बढ़ रहा है। तो कुछ पॉइंट लिखा हुआ है, एक तरफ से पढ़ते हैं। पहला पॉइंट है मृत्यु दर, डेथ रेट या मॉर्टेलिटी में कमी। पहले के समय में कोई रोग बीमारी से व्यक्ति मर जाता था क्योंकि इलाज का सुविधा नहीं था। ठीक है, जैसे कि खास करके जब बच्चे के जन्म का टाइम आता था तो डिलीवरी के टाइम में, डिलीवरी के टाइम में माँ को भी मरने का चांस रहता था और बच्चे को भी मरने का चांस रहता था। तो कई केस ऐसा होता था, अधिकांश केस ऐसा हो जाता था कि जब माँ अपने बच्चे को जन्म दे रही है, डिलीवरी का टाइम है, तो सही तरीके से देखभाल ना हो पाने के कारण, सही सुविधा नहीं मिल पाने के कारण माँ भी मर जाती थी और बच्चा भी मर जाता था। तो अ, अभी क्या है, अ, अभी के टाइम में, अभी के टाइम में इतना सारा सुविधा हो गया है, हॉस्पिटल बना दिया गया है, डॉक्टर्स होते हैं, नर्स होती है, है ना। तो जब अभी प्रेजेंट टाइम में अगर बच्चे का जन्म हो, डिलीवरी का टाइम हो, तो अभी डिलीवरी करवाया जाता है हॉस्पिटल में, डॉक्टर की निगरानी में। तो डॉक्टर की निगरानी में जब बच्चे का डिलीवरी होगा तो बच्चा का डिलीवरी बढ़िया तरीक़ा से करा दिया जाता है और माँ को भी बचा लिया जाता है, बच्चे को भी बचा लिया जाता है। यही बचाने का काम पुराने ज़माने में नहीं हो पाता था। तो पुराने ज़माने में डिलीवरी के टाइम में माँ को भी मरने का चांस रहता था, बच्चा को भी मरने का चांस रहता था और काफ़ी ज़्यादा डेथ होता था। इस वजह से पुराने ज़माने में मनुष्य का जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ता नहीं था। लेकिन आज के टाइम में डिलीवरी हॉस्पिटल में होता है, डॉक्टर के निगरानी में डिलीवरी होता है और सारा सुविधा रहता है, माँ को भी बचाया जाता है, बच्चे को भी बचाया जाता है। तो इस वजह से अभी के समय में मनुष्य का जनसंख्या बढ़ गया है। तो यहाँ पर पॉइंट है मृत्यु दर, डेथ रेट या मोर्टेलिटी में कमी। इसी में दो पॉइंट आ गया, मातृ मृत्यु दर, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट या एमएमआर में कमी। जैसे बोले ना कि हॉस्पिटल में डिलीवरी होगा तो माँ जो मर जाती थी पहले डिलीवरी के टाइम में, अब उसको मरने नहीं दिया जाता, बचा लिया जाता है। फिर है शिशु मृत्यु दर यानी कि इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट या फिर आईएमआर में कमी, बच्चे को भी बचा लिया जाता है। तो माँ का भी जान बच जा रहा है, बच्चे का भी जान बच जा रहा है, तो जनसंख्या तो बढ़ेगा। इसके बाद जन्म दर, बर्थ रेट में वृद्धि।
जन्म दर में वृद्धि हुआ है, ठीक है। अब जन्म दर में क्यों वृद्धि हुआ? क्योंकि लोग मरेगा कम। जब जन्म डिलीवरी के टाइम में माँ को भी बचा लिया गया, बच्चे को बचा लिया गया, तो बच्चा जब मर नहीं रहा है, बच्चा जीवित रह जा रहा है, तो जन्म दर में वृद्धि हो गया। इसके बाद इसके बाद है कम उम्र में विवाह। अगर कम उम्र में विवाह होती है, ठीक है, हालांकि अभी बाल विवाह लगभग लगभग ख़त्म सा हो गया है, लेकिन कहीं कहीं पर आ, हम लोग देखते हैं कि कम एज में ही लड़के लड़कियों की शादी करा दी जाती है। जब कम उम्र में शादी हो जाएगी तो उसका जल्दी जल्दी बच्चा होगा, और अगर आ, वो शिक्षित लोग हैं, उसे ये पता नहीं कि परिवार में सदस्य का संख्या बढ़ेगा तो क्या-क्या परेशानी हो सकता है, तो फिर उसमें उस परिवार में चार पाँच छः सात बच्चे का भी जन्म हो सकता है। तो कम उम्र में विवाह होना भी एक जनसंख्या विस्फोट का एक कारण है। अशिक्षा, जो अशिक्षित लोग हैं, जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, उन्हें ये पता नहीं रहता है कि सदस्य का संख्या बढ़ेगा, बहुत ज़्यादा बच्चा हो जाएगा तो क्या-क्या परेशानी होगी, उसको कुछ समझ में नहीं आता। बस उसको ऐसा लगता है कि ढेर सारा बच्चा होगा और ये बच्चा बड़ा होकर के हमको कमा करके बाद में बुढ़ापे में देखभाल करेगा। इस दृष्टिकोण से भी कई लोग दो से भी ज़्यादा बच्चे को उत्पन्न कर देते हैं, ठीक है। तो फिर है निम्न स्तरीय सामाजिक प्रथाएं, यानी कि कुछ लोगों का ऐसा मानना रहता है कि बच्चे जो है वो ईश्वर के then हैं, अल्लाह के then हैं, और इस वजह से अधिक से अधिक बच्चे को उत्पन्न किया जाए, तो ऐसा सोचना काफ़ी निम्न स्तर का आ, सोच होता है और इसको रोकना चाहिए। तो निम्न स्तरीय सामाजिक प्रथा की वजह से भी जनसंख्या काफ़ी तेज़ गति से बढ़ जाता है। अब है जनसंख्या विस्फोट का परिणाम। जनसंख्या तो बढ़ते जा रहा है, मनुष्य का जनसंख्या तो बढ़ते जा रहा है, तो इस जनसंख्या विस्फोट का क्या-क्या परिणाम हो सकता है हम लोग इसके बारे में देख लेते हैं। अगर मनुष्य की जनसंख्या जैसे कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है और बढ़ती ही जाएगी, तो इससे समस्या क्या-क्या उत्पन्न होता है इस बात को ज़रा देख लेते हैं। आवास तथा स्थान से संबंधित परेशानियां। एक घर में, एक घर में यदि दो कमरा हो, ठीक है, एक घर में दो या चार कमरा हो और उसमें सदस्य का संख्या चार है, माता पिता और दो बच्चा, तो चार कमरा चार मेंबर, सबको अपना एक एक कमरा मिल जाएगा। लेकिन यदि माता पिता को पांच संतान हो, माता पिता लगा करके हो गया सात, तो सात अलग अलग कमरा चाहिए ना, सात कमरा है नहीं, तो रहने का दिक्कत, आवास का दिक्कत, घर का दिक्कत है ना। तो आवास तथा स्थान से संबंधित परेशानियां होती है, रहने के लिए दिक्कत जगह का कमी हो जाता है। फिर ये भोजन से संबंधित परेशानियां, खाने पीने का दिक्कत होगा। अगर सदस्य उनका संख्या बढ़ेगा, परिवार में बहुत ज़्यादा बच्चा होगा तो बच्चा को खिलाने के लिए उतना पैसा भी तो होना चाहिए, इनकम भी तो होना चाहिए। लेकिन पेरेंट का अगर इनकम नहीं है तो बच्चा सही से खा पी नहीं सकता है। इसके बाद रोजगार से संबंधित परेशानियां, आज रोजगार से संबंधित परेशानी सबको है, है कि नहीं? वैकेंसी निकलता है नौकरी के लिए, इतना सारा स्टूडेंट चला जाता है एग्जाम देने के लिए, उसमें से सिलेक्शन किसी किसी का होता है, बाकी सब लोग तो ऐसे बैठे रह जाता है। तो बेरोजगारी की समस्या, अगर कम लोग हो, जनसंख्या कम हो तो कम लोगों को अच्छा खासा रोजगार मिल सकता है, लेकिन इतना ज़्यादा जो जनसंख्या बढ़ रहा है, कितना को नौकरी दिया जाएगा, है कि नहीं? फिर भी नौकरी दिया जा सकता है, लेकिन कि आ, हम इन बातों को यहाँ पर नहीं चर्चा करेंगे, हाँ, क्योंकि हम अपने आप को पॉलिटिक्स से अलग रखने का प्रयास करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जनसंख्या बहुत ज़्यादा जब बढ़ेगा तो बेरोजगारी का समस्या उत्पन्न होगा, तो रोजगार का समस्या उत्पन्न हो जाता है। शिक्षा से संबंधित परेशानियां, माता-पिता को बहुत ज़्यादा बच्चा रहेगा तो बढ़िया बढ़िया स्कूल में कैसे पढ़ाएगा, उसमें तो पैसा खर्चा होता है ना, उतना इनकम ही नहीं रहेगा, बच्चे को सही से पढ़ाने लिखाने का दिक्कत हो जाएगा। चिकित्सा से संबंधित परेशानियां, बच्चे का तबीयत खराब हो, अब बहुत सारा बच्चा हो, सबका बारी बारी से अगर तबीयत खराब होगा तो डॉक्टर के पास भी तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा हो जाता है ना, तो सही से इलाज नहीं हो पाता है। फिर एक गरीबी, अगर बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ेगा, रोजगार का कमी हो जाएगा, लोग बैठे रहेगा तो गरीबी बढ़ेगा, भूखमरी बढ़ेगा। ऊर्जा संकट, जब बहुत ज़्यादा जनसंख्या हो रहा है तो इस पृथ्वी पर जो हम लोग रिसोर्सेस यूज करते हैं वो लिमिट है। जैसे कि पृथ्वी के अंदर में पेट्रोलियम बहुत लिमिट है, और ऐसा कहा जाता है कि आने वाले 40 साल के बाद पृथ्वी के अंदर पेट्रोलियम ख़त्म हो जाएगा। यानी कि पेट्रोलियम एक ऐसा तेल होता है जिसको निकाल करके उसी पेट्रोलियम से पेट्रोल, किरोसिन, डीजल, मोम, ठीक है, एलपीजी गैस, ये बहुत चीज़ उससे प्राप्त किया जाता है। तो ये पृथ्वी के अंदर में जितना है वो बढ़ता नहीं है, बल्कि उसका जब यूज हो रहा है तो उसका मात्रा लगातार घटते जा रहा है। और कहा जाता है कि आने वाले 40 साल के बाद पृथ्वी के अंदर में पेट्रोलियम नहीं रहेगा, तो फिर पेट्रोल नहीं मिलेगा लोगों को, किरोसिन नहीं मिलेगा, डीजल नहीं मिलेगा, तो ये ऊर्जा का अभाव हो जाएगा। फिर कुछ, कुछ ना कुछ दूसरा सोर्स ढूंढना पड़ेगा, तो ऊर्जा संकट होगा। फिर है पर्यावरण क्षरण। अगर जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ेगा तो मनुष्य का जनसंख्या बढ़ने से पर्यावरण को बहुत ज़्यादा क्षति होती है। क्या-क्या क्षति होती है? जैसे वन विनाश।
घर बनाने के लिए कारखाना स्थापित करना है तो पेड़ों की कटाई कर दी जाती है। फिर है प्रदूषण, मनुष्य का जो एक्टिविटी होता है, अब सभी को गाड़ी चाहिए तो गाड़ी से धुआं निकलेगा, उससे जो है प्रदूषण का समस्या उत्पन्न होगा। मनुष्य जो है गंगा नदी के पानी को ख़राब करेगा, जल प्रदूषण होगा, है ना, पेड़ों की कटाई करेगा, वायु प्रदूषण होगा, तो प्रदूषण का भी समस्या उत्पन्न होता है। तो जनसंख्या विस्फोट का बहुत ज़्यादा हानिकारक प्रभाव सभी मनुष्य के जीवन पर पड़ रहा है और आने वाले समय में और भी ज़्यादा हानिकारक प्रभाव पड़ने वाला है। तो यहाँ आज का ये लेक्चर हो जाता है कंप्लीट। अगर किसी को नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है और टेलीग्राम में सर्च करना है UNIVERSAL BIOLOGY ग्रुप आएगा इस नाम से, आप खुद से उसमें ज्वाइन कर सकते हैं और आपको इस टेलीग्राम ग्रुप पर आपको नोट्स मिल जाएगा। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरे हाथ से बनाया हुआ बहुत सारा फिगर आपको मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर मिल जाएगा। आनंद कुमार बायो मेरा यूज़र नेम है और डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर के आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में हम लोग Reproductive Health के मीनिंग को समझे, Family Planning को समझे और Population Explosion यानी कि जनसंख्या विस्फोट के बारे में समझे। तो हमारा जो तीन टॉपिक है, ये तीन टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया। जरा से एक बार फिर से देख लेते हैं कौन-कौन सा तीन टॉपिक था हमारा। हाँ, तो हम जैसे बोले कि Reproductive Health कंप्लीट हो चुका है, इसके बाद Family Planning कंप्लीट हो गया और Population Explosion भी हम लोग कंप्लीट कर लिए। ये चार नंबर से लेकर के दस नंबर तक का जो टॉपिक है, हम लोग आने वाले वीडियो में बारी-बारी से हर टॉपिक को डिटेल्स में हम लोग पढ़ेंगे। अगला वीडियो कल ही आएगा, ठीक है। तो आज ही इस पूरे वीडियो को देख लेना है, इस पूरे वीडियो को आज ही देखिए, अगला वीडियो कल आएगा और नोट्स व्हाट्सएप पर हम सेंड कर देंगे कुछ समय के बाद, ठीक है। और जो व्हाट्सएप से नहीं जुड़े हैं, यहाँ नंबर देना हमको ठीक नहीं लगता है, तो आप जो भी आपके मन में कोई सवाल हो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिए। आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई जानकारी लेना हो आप कमेंट करके ज़रूर हमसे पूछिए और पूछने में शर्म नहीं करना है, बेहिचक आप हमसे पूछ सकते हैं और हम उसका जवाब या तो कमेंट करके ही देंगे या फिर, आ, हम अगले वीडियो में जवाब आपका, आपके क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो अभी आप सब इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, हम हट जाते हैं, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक तरफ से, इसका क्लिक कीजिए, नेक्स्ट पेज इसका भी क्लिक कर सकते हैं, आगे इसका भी क्लिक कीजिए, नेक्स्ट पेज इसका भी क्लिक कीजिए, फिर आगे इसका भी क्लिक कीजिए, कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसका भी क्लिक करना है, यहाँ भी क्लिक करना है, यहाँ भी क्लिक करना है, इसे भी क्लिक कीजिए, ये भी क्लिक होगा, ये भी क्लिक होगा। तो हम लोग अब आगे कल मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। हमारा अगला टॉपिक हो जाएगा कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स, यानी कि हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे कि वह कौन-कौन सा विधि है जिसका यूज करके सेक्सुअल एक्टिविटी होने के बाद भी बच्चे का जन्म नहीं होगा। तो कौन-कौन सा कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स होता है, इसके बारे में हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक मन लगा करके पढ़ते रहिए। All the best.